लीजिए अब सुनिए ये कविता कदंब का पेड लीजिए ये कदंब का पेड अगरमा होता यमना तीरे मैं भी उस पर बैठ का नईया बनता धीरे धीरे ले देटी यदि मुझे बासुरी तुम दो पैसे वाली किसी तरह नीचे हो जाती ये कदंब की डाली तुमें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चड़ जाता वहीं वैठ फिर वड़े मजे से मैं बासुरी बजाता अम्मा अम्मा कह बंची कि पर में तुमें बुलाता सुन मेरी बंची को मा तुम इतनी खुश हो जाती मुझे देखने काम छोड़ कर सुम बाहर तक आती तुम को आता देख बासुरी रख मैं चुप हो जाता पत्तो में छिपकर धीरे से फिर बासुरी बजाता घुसे होकर मुझे डाटती कहती नीचे आजा पर जब मैं न उतरता हसकर कहती मुन्ना राजा मीचे उतरो मेरे भईया तुमें मिठाई दूंगी नएं किलोंने माखन मिसरी दूद मलाई दूंगी मैं हसकर सबसे उपर की टैनी पर चड़ जाता एक बार मा कह पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता बहुत बुलाने पर भी मा जब मैं न उतर कराता तब मामा कह दे तुमारा बहुत विकल हो जाता तुम अंचल पसार कर अम्मा वही पेड के नीचे इश्वर से कुछ बिंती करती बैठी आके नीचे तुम्हे जान में लगी देख मैं धीरे धीरे आता और तुमारे पहले अंचल के नीचे छिप जाता तुम गबरा कर आँख खोलती फिर भी खुश हो जाती जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाती इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे मा कदंब का पेड अगर ये होता यम ना तीरे मा कदंब का पेड अगर ये होता यम ना तीरे कदंब का पेड अभी आप सुन रहे थे ये कविता रचनाकार सुभद्रा कुमारी चोहान कारिक्रम निर्देशन प्रभु दयाल खटर गायन्स्वर यमन संगीतकार संतोष कुमार धुन्यंकन सतीश लाडे और दिपक पांडे निर्मान सहियोग दाव दयाल चतुरवेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन